Hello guys and welcome to Manoeuvre Education. So ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है for all the MCA CET aspirants जो कि MCA CET लिखना चाहते हैं फॉर द ईयर 2024। गाइस इस वीडियो में मैं तुम्हें देने वाला हूँ 50 प्लस डेज का प्लानर। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, ध्यान से देखना टिल दी एंड और शेयर कर देना ये वीडियो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ भी। So let's start with the video. तो सबसे पहले तुम्हें करना है अपना battery charge. By battery charge I mean कि तुम्हें रहना है मोटिवेटेड सो that तुम्हारा गोल तुम्हारे सामने रहे, तुम अपने गोल से बिल्कुल भटको मत। इट इज़ प्रिटी नॉर्मल कि तुम इस टाइम पर डीमोटिवेटेड फील करो बिकॉज तुमने अपने Preparation स्टार्ट नहीं करी है, because you only have 60 days left for your preparations. But take it as a positive thing कि तुम्हारे पास एटलीस्ट 60 डेज तो है प्रिपरेशंस करने के लिए and you can make the most out of it. तो ये प्रिपरेशंस तुम्हें बनाए रखनी पड़ेगी, ये मोटिवेशन तुम्हें बनाए रखनी पड़ेगी फॉर द लास्ट सिक्सटीएथ डे जब तुम जाकर एक्चुअल में अपना एग्जाम लिखोगे and when you will see your result, तो तुम और भी अच्छा फील करोगे बिकॉज तुम्हारा जो एक ड्रीम था कि टॉप कॉलेज को कन्वर्ट करना, वो एक रियलिटी बन चुका होगा। तो अब ज़रूरत है तुम्हें किक स्टार्ट करने की अपनी प्रिपरेशंस। कैसे करोगे? चार फेजेस में तुम अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो, या तो फुल कोर्स, या तो सेक्शनल कोर्स, मॉक टेस्ट या तो बुक्स के जरिए। कैसे तुम्हें ये सारी चीज़ें लेनी है, full course, sectional courses, topic wise test, full length test या फिर बुक्स एंड ई बुक्स, ये हम इस वीडियो में आगे कवर करने वाले हैं कि कैसे तुम सेल्फ स्टडी के थ्रू भी एक टॉप से top college for your MCA CET convert कर सकते हो। या फिर you can also visit the official website W W W dot manoeuvre dot com slash M C entrance. तो सबसे पहले अपने ड्रीम कॉलेज की फ़ोटो अपने स्टडी टेबल के सामने लगाओ। तुम VJTI जाना चाहते हो, तुम SPIT जाना चाहते हो, तुम PCCOE जाना चाहते हो, तुम SPPU जाना चाहते हो, तुम विवेकानंद कॉलेज जाना चाहते हो, SIES कॉलेज जाना चाहते हो, जो भी कॉलेज जाना चाहते हो उसका एक फ़ोटो लो और अपने स्टडी टेबल के सामने लगा दो। तुम्हारा मोटिवेशन, तुम्हारा ड्रीम तुम्हारे सामने रहना चाहिए so that time and again तुम उसको देखो, इंस्पायर हो और उस हिसाब से अपने प्रिपरेशन को स्ट्रेटेजाइज करो। What is your target? खुद से पूछो कि तुम्हारा टारगेट क्या है। क्या तुम्हें 100 प्लस लाकर कोई डिसेंट कॉलेज में एडमिशन लेना है, 110 प्लस स्कोर करके उससे टॉप लेवल वाले कॉलेज में लेना है, 130 प्लस लाकर क्या तुम वीजेटीआई को टारगेट करने की कोशिश कर रहे हो या फिर तुम 150 प्लस लाकर एक्चुअली में वीजेटीआई में जाकर पढ़ रहे हो। तो ये अपने आप से एक टारगेट सेट करो, अपने आप से क्वेश्चन करो कि क्या तुम्हारा टारगेट है एंड हमेशा इसमें इम्प्रूवमेंट लाते रहो। काफ़ी अच्छी चीज़ है कि तुम्हारे पास 60 डेज अभी भी हाथ में है। It's never too late. अगर तुम अभी भी स्टार्ट कर रहे हो अपनी preparation, 60 days is more than enough. Just जो प्लानर जो दूंगा तुम, जस्ट मैं जो तुम्हें प्लानर देने वाला हूँ उसको अच्छे से फॉलो करना and you will be pretty much near to your goal. Yes, hard work तो तुम्हें करते रहना चाहिए। तो सबसे पहले तुम्हें रिवीजन करनी है। डेट्स तुम्हें पता है in the month of March तुम्हारा एग्जाम होने वाला है, तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हें जनवरी और फरवरी का मंथ मिलता है, जिसके अंदर तुम्हें 15 जैन से लेकर 5 मार्च तक कंटिन्यूस बेसिस पर रिवीजन करते रहना है, क्योंकि मार्च में तुम्हें सिर्फ और सिर्फ रिवीजन ही करना है। नया टॉपिक तो तुम उस वक्त कोई नया स्टार्ट नहीं कर सकते। यह है मॉक्स। तुम मॉक्स कैसे देने वाले हो? तुम्हें वीक वन में यहाँ पर एक मॉक देना है। हर एक वीक में तुम्हें एक एक मॉक देते रहना है। ये तुम्हारे स्कोर होंगे। अगर तुम पहले हफ्ते ही 100 टच कर रहे हो, which is a pretty decent start, तो तुम्हें यहाँ पर 10-10 मार्क्स की इंक्रीमेंट करते रहनी चाहिए। एंड 140 या फिर 140 प्लस तुम अगर टारगेट हिट कर रहे हो with in eight month, with in eight weeks, तो काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस तुम्हें यहाँ से देखने को मिलेगा। तो मैथ्स में तुम्हें 60 क्वेश्चंस आने वाले हैं, 10 क्वेश्चंस यहाँ से सॉल्व करने हैं वीक वन में, लॉजिक में 10 क्वेश्चन, इंग्लिश में 5, कंप्यूटर में 5 एंड एक मॉक तो तुम्हें डेली बेसिस पर लिखते रहना चाहिए हर एक वीक में। फिर आएगा वीक टू, उसमें 10 क्वेश्चंस, इंग्लिश में 5, कंप्यूटर में 5 क्वेश्चन। वीक थ्री में मैथ्स में 15 क्वेश्चन, यहाँ पर 5 क्वेश्चन और बढ़ जाएंगे तुम्हारे, लॉजिक में 5 क्वेश्चन और बढ़ जाएंगे, इंग्लिश में 8 से 10 क्वेश्चंस और कंप्यूटर में 10 क्वेश्चंस। तो ऐसे करके तुम वीक 4, वीक 5, 6, 7 और 8 स्ट्रैटेजाइज कर सकते हो। नंबर ऑफ क्वेश्चंस तुम यहाँ पर बढ़ा सकते हो एंड साथ ही साथ तुम्हारे स्कोर मॉक्स में भी बढ़ने चाहिए। जो टफ सेक्शन है, जो लेंदी सेक्शन है, वो होगा आरसी, जो तुम्हारा अच्छा खासा टाइम लेने वाला है यहाँ पर। फिर आएंगे पजल वाले क्वेश्चन, इनपुट आउटपुट, क्रिटिकल और कॉन्स वाले क्वेश्चंस। तो इस पे तुम्हें सबसे लास्ट में काम करना है, सो that तुम्हारा टाइम वेस्ट ना हो। बुक्स से तुम्हें रेगुलरली प्रैक्टिस करती रहनी चाहिए और टॉपिक वाइज तुम्हें रेगुलर बेसिस पर लिखना चाहिए। अब मस्ट डू थिंग्स, तुम क्या डेली बेसिस पर, वीकली बेसिस पर करना कर सकते हो, which will be your newspaper reading. If you are just starting, Indian Express से तुम स्टार्ट कर सकते हो। अगर तुम्हारी इंग्लिश काफ़ी अच्छे लेवल की है, अबव एवरेज है, then you can start with the Hindu newspaper. काफ़ी टफ न्यूज़पेपर है इंडिया में, तो तुम इससे भी स्टार्ट कर सकते हो। काफ़ी हद तक तुम्हारे वोकैब्स अच्छे हो जाएंगे। एक मॉक तुम्हें लिखना है पर वीक, एक आरसी डेली बेसिस पर सॉल्व करना है, एक अरेंजमेंट और पजल वाले क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करने हैं डेली बेसिस पर।
रिवीजन करना है जो भी तुमने डेली, वीकली और मंथली बेसिस पर पढ़ा हुआ है। वर्ड पावर मेड ईजी के सारे वीडियोस देखने हैं। If you are from Manoeuvre, भले तुमने लाइव क्लास ज्वाइन की है, क्लासरूम सेशन ज्वाइन किया है या फिर सेल्फ स्टडी में ही क्यों ना तुम इनरोल्ड हो, तुम्हारे पास वर्ड पावर मेड ईजी के सारे वीडियोस होंगे डैशबोर्ड पर। सारे वीडियोस देखकर खत्म कर दो। जो भी तुमने पढ़ा है उसकी डेली प्रैक्टिस करनी है और एनालिसिस करनी है। अब चालू होता है तुम्हारा main game, which is your day wise planning. 50 plus days का ये प्लानर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये पार्ट वीडियो का। इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना, पॉज कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना और इसको स्टिक कर देना अपने स्टडी टेबल पर, बिकॉज अगर तुम ये फॉलो कर लोगे डेफिनेटली तुम कोई ना कोई टॉप कॉलेज MCA CET के थ्रू क्रैक कर ही लोगे। सो डे वन में सबसे पहले तो तुम्हें सारे वीडियोस जो तुम्हारे डैशबोर्ड पर अवेलेबल है देखकर ख़त्म कर देना है। कौन से लॉजिक से और इंग्लिश से ये सारे टॉपिक्स तुम्हें देखकर ख़त्म करने हैं, उसका टॉपिक वाइज टेस्ट लिखना है और एनालिसिस करना है। Same way day two, day three, four, five, six and seven सारे वीडियोस देखकर ख़त्म करो डैशबोर्ड से और ये सारे टॉपिक पर काम कर लो। टॉपिक वाइज टेस्ट देते रहो, उसका एनालिसिस करो। डे सेवन पर एक फुल लेंथ मॉक लिख कर उसकी एनालिसिस करनी है। फिर आता है डे एट से लेकर डे फोर्टीन, अगेन सारे वीडियोस डैशबोर्ड से देखकर तुम्हें ख़त्म करने हैं। ये आएगा तुम्हारा वीक टू, कॉन्स, लॉजिक, इंग्लिश, ये सारे टॉपिक्स देखकर ख़त्म करो, टॉपिक वाइज टेस्ट लिखो, उसके एनालिसिस करो। डे फोर्टीन पर एक फुल लेंथ मॉक लिखकर उसकी एनालिसिस करो। फिर आता है वीक थ्री, डे फिफ्टीन से लेकर डे ट्वेंटी वन, अगेन सारे वीडियोस डैशबोर्ड से देखकर तुम्हें ख़त्म करने हैं। कॉन्स, लॉजिक, इंग्लिश से तुम्हें ये सारे टॉपिक्स देखकर ख़त्म करने हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन तुम्हारा थोड़ा टफ हो सकता है ये सेक्शन, तो इसको तुम लास्ट के लिए भी रख सकते हो। Paragraph jumble, direction, simple interest, compound interest, vocab वाले क्वेश्चंस, सारे टॉपिक वाइज टेस्ट लिखकर उसकी एनालिसिस करनी है और डे ट्वेंटी वन एक फुल लेंथ मॉक लिखकर उसका एनालिसिस करना है। फिर आता है वीक फोर, यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा एक महीना। डे ट्वेंटी से डे ट्वेंटी टू से लेकर डे ट्वेंटी एट सारे वीडियोस डैशबोर्ड पर देखकर तुम ख़त्म कर लेना। कौन से ये सारे टॉपिक्स, लॉजिक से ये सारे टॉपिक्स, इंग्लिश से ये सारे टॉपिक्स, सारे टॉपिक्स की एक टॉपिक वाइज टेस्ट लिखकर एनालिसिस कर लेना एंड डे ट्वेंटी एट पर तुम फुल लेंथ मॉक प्लस उसका एनालिसिस कर सकते हो। We are into the next month, week five start हो चुका है। डे ट्वेंटी नाइन से लेकर डे थर्टी फाइव अगेन सारे वीडियोस तुम्हें डैशबोर्ड से देखकर ख़त्म करने हैं। कौन से ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, लॉजिक से inequality, clock and calendar, English से idiom and phrases, vocab, spell check वाले क्वेश्चंस, कंप्यूटर से कंप्यूटर बेसिक्स, यहाँ पर तुम्हारा कंप्यूटर का सेक्शन ऐड ऑन हो जाएगा। देन डेटा रिप्रेजेंटेशन, उसके बाद सारे टॉपिक वाइज टेस्ट देखकर उसके एनालिसिस करनी है और फुल लेंथ मॉक उसके एनालिसिस डे थर्टी फाइव पर। फिर we head to the week six, day thirty six से लेकर डे फोर्टी टू सारे वीडियोस अगेन तुम्हें डैशबोर्ड से देखकर ख़त्म कर लेने हैं। ट्रिग्नोमेट्री यहाँ पर तुम्हारा थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है, इसको तुम लास्ट के लिए भी रख सकते हो। लॉजिक से ये सारे टॉपिक्स, इंग्लिश से ये सारे टॉपिक्स और कंप्यूटर से ये सारे topics. Again topic wise test देखकर एनालिसिस कर लेनी है। Full length and sectional mock test लिखकर, फुल लेंथ मॉक टेस्ट लिखकर इसकी एनालिसिस कर लेनी है। फिर we head to the week 7 day 43 से लेकर डे 49 सारे वीडियोस तुम्हें अगेन यहाँ पर डैशबोर्ड से देखकर ख़त्म कर लेने हैं। गाइस इन सारे डेज, सारे डेज का तुम स्क्रीनशॉट लेकर रख लो, काफ़ी काम आने वाला है। कॉन्स, लॉजिक, इंग्लिश, कंप्यूटर और यहाँ पर एक और एक सेक्शन ऐड हो गया विच इज़ विजुअल लॉजिक। तो ये सारे टॉपिक्स देखकर ख़त्म करो, टॉपिक वाइज टेस्ट लिखो, एनालिसिस करो और फुल लेंथ मॉक लिखकर उसकी एनालिसिस करो। अब आता है तुम्हारा वीक, वीक 8 डे 50 से लेके डे 56 तक, ये होगा तुम्हारा फाइनल वीक। उसके बाद तुम्हारा एग्जाम आ जाएगा। सारे वीडियोस अगेन तुम्हें डैशबोर्ड, डैशबोर्ड से देखकर ख़त्म करने हैं। यहाँ पर सारे तुम्हारे वीडियोस खत्म हो जाएंगे। कौन से ये सारे टॉपिक चाहिए तो तुम लास्ट में प्रिपेयर कर सकते हो, बिकॉज ये थोड़े से टाइम कंज्यूमिंग भी है और थोड़े से हार्ड टॉपिक भी हैं। लॉजिक से ये सारे टॉपिक्स, इंग्लिश से जितना भी अब तक तुमने पढ़ा है सबकी रिविजन एंड प्रैक्टिस, कंप्यूटर से भी सेम, और विजुअल लॉजिक से, विजुअल लॉजिक से तुम्हें ये सारे टॉपिक्स ख़त्म करके प्रैक्टिस करते रहना चाहिए। टॉपिक वाइज टेस्ट उसकी एनालिसिस तुम्हें कंटिन्यूस बेसिस पर करनी है और 56 डेज पर तुम्हें फुल लेंथ मॉक लिखकर उसकी एनालिसिस करनी है। तो ये था कंप्लीट एक 50 प्लस डेज का टाइम टेबल। अभी इन सारे वीडियोस को तुम कैसे देखोगे, टॉपिक वाइज टेस्ट कहाँ से लिखोगे, allow me to take you to the official website of Manoeuvre Education and guide you about the self study resources. All right, so just head to the official website of manoeuvreedu dot com, click on buy online, scroll down, click on MCA Entrance, scroll down. सबसे पहले फुल कोर्स को चेक कर, चेक करेंगे, क्लिक ऑन शो पैकेज। यहाँ पर सबसे पहला टैब तुम्हें चेक कर, चेक करना है, क्लिक ऑन व्यू डिटेल्स। यहाँ पर मिलते हैं 485 वीडियो लेक्चर्स, 87 हैंडआउट्स और 20 मॉक टेस्ट। जिन वीडियोस के बारे में हम बात कर रहे थे वो ये सारे वीडियो लेक्चर्स हैं। कहाँ से देखोगे, क्लिक ऑन सिलेबस, यहाँ पर देख सकते हो सारे सिलेबस तुम्हारे वीडियो फॉर्मेट में कवर्ड है। So you can easily start with your preparations और सारे का सारा सिलेबस तुम वीडियो फॉर्मेट्स के थ्रू कवर कर सकते हो। If you go back you can check out the book study materials as well. Click on show packages, scroll down, तो यहाँ पर मिलती है तुम्हें सेट ऑफ हार्ड कॉपीज जिसके अंदर है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग और इंग्लिश। एडवांस मैथ्स के लिए तुम्हें हैंडआउट्स मिल जाएंगे जिसमें 15 हैंडआउट्स मिलते हैं, which is more than sufficient. If you go back you can check out the sectional courses, you can check out English, computer concepts, critical reasoning, mathematics and statistics, logical and abstract reasoning. तो ये सारी तुम चेक सेक्शनल कोर्सेज को भी चेकआउट कर सकते हो। If you go back, mock test which is very important, तुम इसको चेकआउट कर सकते हो। Click on show package.
स्क्रॉल डाउन तो यहाँ पर तुम्हें थर्ड टैब जो है वो चेकआउट करना है। क्लिक ऑन व्यू डिटेल्स। यहाँ पर मिलते हैं तुम्हें 18 मॉक टेस्ट, जिसके अंदर से 8 सेक्शनल टेस्ट हैं और 10 फुल लेंथ टेस्ट हैं। इन सारे प्रोग्राम्स की लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिल जाएगी। Kindly check the description box. And if you want to start your preparations, we have launched the batches for the same for the live class and online session. You can contact our number 8828581455 या फिर 54. If you are in Mumbai looking for classroom coaching, you can visit our centers Vasai, Dadar, Thane, Borivali, Andheri. 5 centers we have in Mumbai. Manoeuvre MCA Entrance channel को सब्सक्राइब कर लो ऐसे इन्फॉर्मेटिव कंटेंट, नोटिफिकेशन और अपडेट के लिए। तुमको इंपॉर्टेंट अपडेट नोटिफिकेशन मिस ना कर दो, इसलिए आप फॉलो कर सकते हो सोशल मीडिया पर भी, such as Telegram, Instagram and Facebook. Regardless of the batches you have join, सबसे पहले ये एक्सेस तुम्हें मिल जाएंगे वीडियो लेक्चर्स, मॉक टेस्ट और बुक्स के, एंड मेंटरशिप स्ट्रैटेजीज तो तुम्हें टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। सो यस गाइस, ये था कंप्लीट 50 डेज प्लानर जो तुम्हारे काफ़ी काम आने वाला है। If you are targeting any of the top colleges like S P I T, V J T I, S P P U Pune, तो तुम इस प्लानर के थ्रू ये सारे कॉलेजेस को टारगेट कर सकते हो। शेयर कर देना है अपनी वीडियो सारे फ्रेंड्स के साथ भी, सो दैट उनको भी इस टाइम टेबल का फायदा हो जाए। So yes guys, that's pretty much it for the video. Until then, see you in the next one.